हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains के IIT JEE और NEET चैनल पे। जी हां, आज हम बात करने जा रहे हैं work power energy DPP number two, जहां पे चर्चा होगी work done by variable force की। देखो भाई, Variable Force का जब बात करें और उसके थ्रू जब work done कैलकुलेट करना होता है तो तुम भी जानते हो कि वो जो फॉर्मूला लगता था एफ एस कॉस थीटा वाला, वो वैलिड नहीं हो पाता फिर। तो भाई ऐसे केसेस में हम क्या करें, क्या हमारी अप्रोच होनी चाहिए, वो हम आज डिस्कस करेंगे, ठीक है। सो, मेरा नाम आशीष कपलेश, मैं पिछले छह सालों से जेईई एस्पिरेंट्स को पढ़ा रहा हूं। मोर देन 50,000 स्टूडेंट्स को मैं पढ़ा चुका हूं and now it's your turn बेटा। तो मेरी कभी बात आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो बातों में क्या है वो ये बता देता हूं। तो जो मैं पढ़ा रहा हूं यहाँ पे, जो टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस आपको मिलते हैं, लेक्चर में जो बातें आपको बोली जाती हैं उनको नोट कीजिए बेटा, because वो बहुत जरूरी है। आपके नोट्स बनाना अनिवार्य है। नोट्स बनाने के बाद आपको डीपीपी यानी डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है। जैसे ही कोई लेक्चर कंप्लीट होता है या कोई टॉपिक कंप्लीट होता है, हम देते हैं आपको उसकी डीपीपी। ये डीपीपी आपको मिलेगी हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे www.magnetbrains.com। वहां पे जाइए, IIT JEE में जाना है, उस चैप्टर में जाना है, लेक्चर के नीचे उसकी डीपीपी पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल है, डाउनलोड करो और उसको सॉल्व करो। वाइल सॉल्विंग द डीपीपी हो सकता है कुछ सवालों में समस्या आए, परेशानी आए, तो घबराना मत, क्योंकि उसका वीडियो सॉल्यूशन मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा, जैसे आज अभी ये बनाने जा रहा हूं वीडियो सॉल्यूशन। तो ये डीपीपीज आपको वेबसाइट पे मिलेगी, वीडियो सॉल्यूशंस भी आपको वेबसाइट पे मिल जाएंगे। और ये सारी चीजें करने के बाद फिर बारी आती है क्वेश्चंस की। तो बेटा डीपीपी में तो खैर आप क्वेश्चंस करते हो टॉपिक वाइज, लेकिन उसके बाद पूरे चैप्टर के क्वेश्चंस भी करने आपको। तो जितनी पार्ट आपने पढ़ लिया है, जितने भी टॉपिक्स आपने पढ़ लिए हैं, उनके क्वेश्चंस लगाना शुरू कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए। जितने क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उतना ही बेनिफिट आपको मिलने वाला है। और <clears throat> ये चीज समझ लो बेटा कि फिजिक्स में तो क्वेश्चन भी कॉन्सेप्ट सिखाता है यहाँ पे, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट्स और ज्यादा स्ट्रांग होंगे, कुछ नए कॉन्सेप्ट्स भी सीखने को मिल सकता है अगर आप क्वेश्चंस ज्यादा से ज्यादा करते हो तो, ठीक है। तो भाई चैप्टर वाइज यहां पे आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। जो भी बुक आप सॉल्व कर रहे हो सॉल्व कीजिए, जो भी मटेरियल आप सॉल्व कर रहे हो सॉल्व कीजिए, बट मेक श्योर बेटा कि उसके जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सब आपको आने चाहिए, ठीक है। तो कोई भी बुक आप प्रेफर कीजिए, बेस्ट होती है बेटा, बट ये है कि आपको उसके सारे क्वेश्चंस आने चाहिए, ठीक है। तो लास्ट के बाद में क्या है बेटा, आपको करना है previous year questions. Previous year question से आपको आइडिया मिल जाएगा कि वो जो टॉपिक हमने पढ़ा है उसका वेटेज कितना है, उससे रिलेटेड कैसे सवाल पूछे गए हैं पिछले कुछ सालों में। तो previous year question again important होता है। और इंटरेस्ट में बेटा अगर आप अपने प्रिपरेशन को इसी पैटर्न के हिसाब से कर रहे हो, क्योंकि देखो इट्स ऑल अबाउट कि आप कितना स्मार्ट work करते हो, ठीक है। गधों की तरह मेहनत हमें नहीं करनी, हमें स्मार्ट work करना है। तो स्मार्ट work is like कि आप अपनी प्रिपरेशन को एक स्ट्रेटेजी के साथ लेके चलिए, और ये वो स्ट्रेटेजी है जो हम यहां पे फॉलो करवाते हैं। आपसे पहले भी बच्चों ने फॉलो की है, उनका सिलेक्शन हुआ है, इसीलिए आपको भी मैं बोल रहा हूं कि इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए प्रिपरेशन कीजिए ताकि आपका सिलेक्शन भी हंड्रेड परसेंट हो फिर, ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा थोड़ा सा। बाकी बेटा आपके डाउट सॉल्विंग सेशंस चल रहे हैं, Ask Your Doubt करके लिंक अवेलेबल है, वहां पे आप जाके देख सकते हो। आपके जो टेस्ट पेपर्स है वो आ रहे हैं, गाइडेंस वगैरह आपको आप टाइम टू टाइम देते रहते हैं, लाइव सेशंस होते हैं, वहां पे भी आपको गाइडेंस मिलती रहती है। तो ये सारी चीजें हम आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड करा रहे हैं, तो इसकी बिल्कुल भी चिंता मत करिएगा। ये मत सोचिएगा कि सर बाकी का क्या करें, तुम बस अपनी प्रिपरेशन पे फोकस करो, बाकी काम हमारा है फिर, ठीक है। चलिए भाई, तो शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। और पेन और पेपर लेके बिल्कुल तैयार रहना, क्योंकि अगर आपने डीपीपी सॉल्व नहीं की तो मौका अच्छा है अभी सॉल्व कर लेना, ठीक है। तो मैं आपको मौका दूंगा, क्वेश्चन दिखाऊंगा, तो आप सॉल्व करके देखना आपका आंसर आता है कि नहीं आता। तो शुरू करते हैं कहानी को with the very first question. And the question is, a body is displaced from 0, 0 to 1, 1 along the path x equals to y. Obviously बात है सर, 0 से लेके 1, 0 0 से लेके 1 1 तक जा रहा है, वो x equals to y वाली लाइन पे जा रहा होगा। फोर्स जो है x square j cap, ओहो ये क्या हो गया sir, x square j cap और y i cap है। The work done by this force, बेटा पहली बात तो Variable Force है, हाँ सर बिल्कुल Variable Force है। तो इस Variable Force की वजह से जो work done आता है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि work done by variable force, ये आपको पता होना चाहिए that the work done by variable force is given by integral of F dot dr। ठीक है सर, तो किसी भी Variable Force की वजह से जो work done होता है it is given by F dot dr। ठीक है सर, समझ गए बात को। Dr को लिखते हैं क्या सर, R जो होता है बेसिकली हमारा पोजीशन वेक्टर होता है, और इसको लिखने का तरीका होता है x i cap plus y j cap. R जो होता है हमारा पोजीशन वेक्टर होता है और इसको लिखने का तरीका होता है x i cap plus y j cap. अगर मैं यहां पे दोनों तरफ डिफरेंशिएशन कर दूं तो dr vector बनेगा ये, it can be written as dx i cap plus dy j cap. So dr vector को लिखा जाता है dx i cap plus dy j cap. अच्छा जी ठीक है, समझ गए। तो work done जो होगा it is given by बेटा F, integral of F vector dot dr vector. बेटा एक बात बताना भी, रुको अभी आ रहे हैं हम वहां पे भी। X square j cap plus y i cap dot dr की जगह पे मैं लिख देता हूं dx i cap plus dy j cap. Limits थी 0 0 से लेके 1 1 तक। बेटा कोऑर्डिनेट्स को कैसे पढ़ा जाता है, x comma y, x comma y। तो x की वैल्यू जो है वो 0 से 1 जा रही है, y की भी वैल्यू 0 से लेके 1 तक जा रही है। तो क्यों ना पहले हम x वालों को अलग कर लें और y वालों को अलग कर लें। तो बेटा रूल क्या कहता है, डॉट प्रोडक्ट का रूल कहता है कि i cap वाला आई कैप के साथ मल्टीप्लाई होगा, जे कैप वाला जे कैप के साथ मल्टीप्लाई होगा। क्या यही है रूल? आई कैप वाला आई कैप के साथ, जे कैप वाला जे कैप के साथ, यही तो रूल कहता है हमारा। तो बेटा हमने भी यही किया, रूल को फॉलो किया और ये बना integral of x square dy, x square dy plus y dx, y dx. Limit लगेगी जीरो कॉमा जीरो से लेके वन कॉमा वन तक। बट सर इसमें मजा ही नहीं आ रहा कुछ है, ऐसा कैसे हो सकता है कि मैं x का इंटीग्रेशन y के साथ कर दूं, y का इंटीग्रेशन x के साथ कर दूं? नहीं हो सकता पॉसिबल। तो उसके लिए उन्होंने आपको एक लाइन दी है कि बॉडी का जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है it is along the path x equals to y, है ना। पार्टिकल का जो भी डिस्प्लेसमेंट हुआ है it is along the line x equals to y। तो यहां पे लिख देता हूं, since x is equals to y, so dx is equals to dy। अगर x और y बराबर है तो dx और dy को बराबर कर सकते हैं। तो जहां पे dy दिख रहा है वहां dx लिख सकता हूं और जहां dx दिख रहा है वहां dy लिख सकता हूं, काम बन जाएगा तब भी। करके देखो भाई, इन्होंने बोला है x और y बराबर है तो दोनों तरफ डिफरेंशिएशन किया तो dx और dy बराबर। dx और dy अगर बराबर है तो जहां पे dy है वहां dx लिख दीजिए और जहां पे dx है वहां पे dy लिख दीजिए, क्या कोई फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा सर। तो यही काम अब अगले पेज पे हम लोग करेंगे, तो यही काम अगले पेज पे करेंगे। तो W is equals to integral of y square dy। भैया dx की जगह मैंने dy put कर दिया, उल्टा लिख दिया क्या मैंने, x square होगा ना, हाँ sir, x square dy, x square dy plus y dx। तो हमने क्या किया, x square dy की जगह पे मैंने dx लिख दिया और dx की जगह मैंने dy put कर दिया। लिमिट लगेगी जीरो से जीरो से लेके वन कॉमा वन तक। अब इनको ब्रेक कर लीजिए, तो ब्रेक किया तो एक बार इंटीग्रेशन तो सिर्फ x का होगा और एक बार इंटीग्रेशन तो सिर्फ y का होगा। सही बात है ना बेटा, ये एक बार इंटीग्रेशन x का और एक बार इंटीग्रेशन y का। बेटा x की लिमिट जीरो से लेके वन तक, x की लिमिट जीरो से लेके वन तक, बेटा y की लिमिट जीरो से लेके वन तक, y की लिमिट भी जीरो से लेके वन तक। तो एक बार x की लिमिट होगी जीरो से लेके वन, एक बार y की लिमिट होगी जीरो से लेके वन, और अब इनको हम सॉल्व कर सकते हैं। तो सॉल्व किया तो देखा क्या मिला, ये x square का integration x cube upon three हो जाएगा, limits will be from zero to one. बेटा y का integration y square by two हो जाएगा, limits will be from zero to one और अपॉन में टू चलेगा। तो work done की अगर बात की जाए तो अपर लिमिट बेटा one minus lower limit zero divided by three plus बेटा upper limit one minus lower limit zero divided by two So solving this part, one by three plus one by two, दिखाई तो दे नहीं रहा होगा तुम लोगों को, पर देख लो एक बार तसल्ली से, क्या मैं सही कर रहा हूं सब कुछ, क्या मैं सही जा रहा हूं बिल्कुल, क्या कोई समस्या तो नहीं होगी इसमें? यार अगर एलसीएम ले लूं तो एलसीएम लेने के बाद क्या बनता है ये सर, एलसीएम आएगा इसका छह और तीन दूनी छह प्लस दो तीन छह, तीन दो पांच, पांच बटा छह आ रहा है भाई आंसर। तो, तो क्या मैं बोल दूं that work done equals to five by six joule, ठीक है। चलिए भाई साहब, तो this is all about this question number first. पांच बटा छह कहां मिलता है पांच बटा छह? ये रहा सर बी ऑप्शन। क्या ये बात तुम्हें भी समझ आती है? मुझे भी समझ आती है, छाप लो जल्दी से। हाँ भाई नोट करो जल्दी से। <clears throat> समझ रहे हो बात को? देख रहा है विनोद किस प्रकार से हमने यहां पे dy को dx कर दिया, देख रहा है? समझ रहे हो ना बेटा बात को? X equals to y question में गिवन है, अरे गिवन है, तो जब x और y बराबर तो dx और dy बराबर नहीं होंगे क्या? तो कर दो ना। और ये वाली बात तो मैंने तुम्हें पहले भी बता दी थी जब लेक्चर में बोला था, तो अभी तो बोला था कि भाई अगर आपको इंटीग्रेशन करने में समस्या आ जाए तो r को लिख देना x i cap और y j cap, dr को लिखेंगे dx i cap और dy j। ये भाई ये रामबाण है, ये हमारा ब्रह्मास्त्र है, इसको चला डाला तो क्वेश्चन सॉल्व कर डाला, ठीक है। चलिए मेरे बच्चे, तो ये सारी बातें तुम्हें समझ आ गई होगी, ये छाप लिया होगा सभी ने। फिर इधर आओ, this is the final answer we have पांच बटा छह जूल। चलें बढ़े आगे, अगला सवाल देख लें। अगला सवाल जिराफ पे है। जिराफ मतलब जी आर ए पी एच है ना, ग्राफ जिसे कहते हैं। Figure shows the force versus displacement graph. देखो जिराफ है ना, of a particle, the work done is, तो बेटा इस केस में work done निकालना है। अब देखो कहां से कहां तक की बात करें तो सर कर्व या फिर ये जो जिराफ है ये शुरू हुआ है वन से लेके फोर के बीच में, तो इसी के बीच में निकालेंगे। तो एक तो ये वाला इलाका, ये वाला इलाका, ये वाला इलाका, बस इनका एरिया निकाल दो और वहां आपस में प्लस कर दो, काम खत्म हो जाएगा। क्योंकि work done यहां पे पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है। तो बेटा एक काम करना, जो जो ग्राफ पॉजिटिव साइड दिखे उसको पॉजिटिव लेना, जो जो ग्राफ नेगेटिव साइड दिखे उसको नेगेटिव लेना। समझ गए सर? तो work done equals to area under Fx giraffe, सही बात है, Area under F X graph, okay. तो सबसे पहला एरिया कहां देखने को मिलेगा सर? ये वाला ए वन। दूसरा एरिया कहां देखने को मिलेगा? ये वाला ए टू। तीसरा एरिया कहां देखने को मिलेगा? ए थ्री। भाई साहब जो पॉजिटिव में है उसको प्लस लगाएंगे, जो नेगेटिव में उसको माइनस लगाएंगे। तो work done is equals to A one plus A two plus A three. Sir जो नेगेटिव वाला है उसको मैं नेगेटिव वैल्यू के साथ रख देना। इसका एरिया बोलो तो बेटा सर ये टू इंटू टेन, अरे बोलो ये टू माइनस वन, वन और ये टेन, तो टेन इंटू वन टेन होता है सर। फिर इधर आओ, थ्री माइनस का टू, ये कितना हो जाएगा सर? ये भी वन हो जाएगा। ये वाला पार्ट कितना हो जाएगा? टेन हो जाएगा सर। ओहो क्या बात है, पर ये नेगेटिव में है, ये नेगेटिव में है, तो माइनस का टेन इंटू वन, बहुत शानदार। नेगेटिव में होने के कारण माइनस का साइन लगाया है। फिर आगे बढ़े, ये वाली दूरी कितनी सर? ये दूरियां वन मीटर की है, ये दूरियां, ये कितना दस, तो फिर से टेन इंटू वन कर देंगे तो प्लस का टेन इंटू वन, भाई ये माइनस का टेन, ये प्लस का टेन चमचम हो जाएगा और यहां पे आंसर बच जाएगा टेन। क्या ये work done है? तो यूनिट लगा देना जूल, और this is the final answer. बहुत टफ था ना ये क्वेश्चन सर, बहुत ज्यादा, बहुत ही ज्यादा अत्यंत टफ सवाल जो हमने किया आज, है ना। नोट कर लो जल्दी से इसको, फिर आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की ओर आएंगे। किया नोट? नोट किया? बढ़े आगे, आओ जरा अगला सराफ फिर से, अगला सवाल फिर से ग्राफ पे होगा। बेटा क्वेश्चन क्या बोलता है? An object is moving along the x axis and is acted upon by a force of Fx. भाई इसके ऊपर कोई फोर्स एफएक्स लग रहा होगा, that varies with the position. तो यहां पे Fx varies with the position, तो आई थिंक ये एक Variable Force की कहानी हो गई और ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है along the x axis. The object is moving along the x axis और एक Variable Force उस पर लग रहा है। How much work is done by this force as the object moves from 2 meter to 8 meter? साहब 2 मीटर कहां पे? ये रहा 2 मीटर वाला पॉइंट, और कहां तक जा रहा है? ये रहा 8 मीटर वाला पॉइंट। तो बस आपको इतने से इलाके में ही इसका वो बताना है work done. 2 से लेके 8 तक, बस इतने से पार्ट में ही work done बताना है आपको कितना होगा। ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात को? सिर्फ इतने से पार्ट में। तो सर इसका एरिया निकाल लें क्या? इसका एरिया वेरिया निकाल लो यार, मजा ही आ जाएगा फिर तो। तो is this the area under this part?
And is this the area under the part of this line? मैं इसको एक काम करता हूं, दूसरे रंग से बना देता हूं ताकि अंतर समझ आ सके। हाँ, अब अच्छा लग रहा है। तो हमने बोला दो से लेके आठ तक, टू से लेके एट मीटर तक, टू मीटर से लेके, यहां पे टू मीटर है, यहां पे एट मीटर है, टू मीटर से लेके एट मीटर तक बताइए what is the work done by the force. Variable force है, पोजीशन के साथ फोर्स एडजस्ट हो रहा है, पोजीशन के साथ फोर्स एडजस्ट हो रहा है। तो कैसे किया जाए इस सवाल को सर? वही सर पुरानी बातें जो बचपन में की थी, क्या बोलते थे? Work done equals to area under F X curve, area under F X curve, area under F X curve, area under F X curve. तो विल बी कितना बनेगा? ये वाला, इसको मैं नाम दे दूं ए वन, इस इलाके को मैंने नाम दे दिया ए वन, इस इलाके को मैंने नाम दे दिया ए टू, और जो पॉजिटिव होगा उसको प्लस लिखेंगे, जो नेगेटिव होगा उसको माइनस लिखेंगे। तो work done will be A one plus A two, it will be half. Base में कौन है सर? सिक्स माइनस का टू कितना होता है बेटा? ये फोर, सिक्स माइनस का टू फोर, और ये कितना ट्वेंटी, तो फोर इंटू ट्वेंटी माइनस में, क्योंकि वो देखो नीचे की तरफ है बेटा। एट माइनस का सिक्स कितना होता है? एट माइनस का सिक्स साहब ये होता है टू, और ये हो जाएगा कितना टेन, तो टेन इंटू टू। वैसे तो हाफ बेस इंटू हाइट ही लगाना पड़ेगा, हाफ टेन इंटू टू, बट वो नेगेटिव में है ना, इसलिए कहानी चलेगी। टू टू जा फोर, टू टू क्या है फोर्टी माइनस का टेन यानी कि थर्टी जूल। बेटा प्लस का आ रहा है क्या आंसर? जी सर प्लस का आ रहा है, पॉजिटिव आंसर आ रहा है, तो मैं बोल दूं क्या प्लस का thirty joule is the right one? Plus का आंसर आ रहा है तो बोल दूं क्या थर्टी जूल प्लस का सही होगा? तो बस यही है कहानी इस क्वेश्चन की। तो छाप लो जल्दी से, फिर हम आगे बढ़ते हैं। छाप लिया, नोट किया सभी ने, बढ़े हैं क्या आगे? ओके, तो आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल हमसे बोलता है under the action of a force of two KG a mass moves such that its position x as a function of time is given by x equals to t cube by 3. भाई यहां पे पोजीशन जो है समय के साथ बदल रही है। पोजीशन अगर समय के साथ बदलती है तो फिर क्या किया जाए? Work done कैलकुलेट करना है इन फर्स्ट टू सेकेंड्स, पहले के दो सेकेंड्स में। बेटा जब भी वैसे बोलते हैं ना फर्स्ट टू सेकेंड्स, तो समझ जाया करो t equals to zero second से लेके बात हो रही है t equals to two seconds के लिए। T equals to zero second से लेके बात हो रही है t equals to two seconds तक, तो पहले तो ये चेक करना जरूरी है कि, <clears throat> कि, कि, कि ये Variable Force का केस होगा या कांस्टेंट फोर्स का केस होगा। ये जानना भी तो जरूरी है कि Variable Force होगा या कांस्टेंट फोर्स होगा। हम्म, क्या करें, कैसे पता करें? सर x है, x का क्या मैं डिफरेंशिएशन कर दूँ तो वेलोसिटी मिलेगी, उसका भी डिफरेंशिएशन कर दूँ तो एक्सेलरेशन मिलेगा, और एक्सेलरेशन को मास से मल्टीप्लाई करने से तो फोर्स मिलता है। चलिए भाई तो सॉल्व करते हैं। X अपॉन थ्री, चलो भाई, है ना, क्या बोले यहाँ पे, x बदल रही है। हाँ बिल्कुल सही, बहुत सही बोले हैं, x बदल रही है, इसका हमने डिफरेंशिएशन कर दिया है। विद रेस्पेक्ट टू द समय अगर हम डिफरेंशिएशन करें तो बेटा यहाँ पे टी क्यूब का डिफरेंशिएशन power आगे आता है और यहाँ पे माइनस का वन हो जाता है, अपॉन में तीन चलेगा भाई, तीन से तीन छमछम हो जाएँगे and it comes out be t का power टू। ओके सर, अभी dx by dt t square है तो अब हम इसका फिर से डिफरेंशिएशन कर देते हैं। तो वेलोसिटी जो है वो है टी का स्क्वायर, क्योंकि sir dx by dt v ही होता है ना, पता है ना तुम लोगों को, अनजान तो नहीं हो ना। इसका फर्दर डिफरेंशिएशन क्या, so dv by dt comes out be two t हो जाएगा सर ये, क्योंकि power आ गया तो टू माइनस वन टू टी, यानी कि एक्सेलरेशन टू टी मिल रहा है मुझे, एक्सेलरेशन मिला टू टी। और सर मास कितना है टू के जी का, तो फोर्स कितना मिलेगा, M A, M A, M A, M बोले तो टू इंटू टू टी बोले तो फोर टी। तो बेटा फोर्स कितना मिल रहा है, फोर टी। क्या वेरिएबल है? नहीं सर, कांस्टेंट है। है? F equals to four T variable है? अरे सर बिल्कुल वेरिएबल है, ये पूछने वाली बात तो थी नहीं। चलो, if it is a variable force तो the work done is given by integral of F dot dx। ये क्या हुआ साहब, हमारा फोर्स तो समय पे डिपेंड कर रहा है और आप इसका इंटीग्रेशन पोजीशन के साथ कर रहे हो। ऐसा नहीं हो सकता साहब, ऐसा नहीं हो सकता। हम इसका विरोध करेंगे और यहां से dx का वैल्यू निकालेंगे t स्क्वायर dt। इस dx को उठा के वहाँ पटक दो ताकि काम बन सके। ये dx को उठा के वहाँ रख दीजिए ताकि आपका काम बन जाए। Dx, अरे देखो ना, ये dx by dt t square, dx by dt t square, तो dt को तो भेज दो, तो dx equals to t square dt। तो work done is given by integration of, by force की बात करूँ तो it comes out be 4t, 4t और dx की जगह t स्क्वायर dt, है ना। फोर्स की जगह क्या 4t और dx की जगह t square dt। So work done is given by integration of 4t cube dt, integration of four t cube dt. क्या ये बात सही है? हाँ सर। कहां से कहां तक? जीरो से लेके सर टू सेकंड्स तक हम इसको सॉल्व करना चाहते थे। फोर कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा और टी क्यूब का इंटीग्रेशन होगा टी का power फोर अपॉन फोर। भाई फोर कांस्टेंट था, बाहर आ गया, टी क्यूब का इंटीग्रेशन टी का power three plus one four upon three plus one four, limit लगा देना जीरो से लेके टू तक। फोर से फोर फिर से छमछम हो जाएगा and the work done is two की power फोर। कितना होता भाई टू की power फोर? सोलह तो नहीं होता कहीं, है? सोलह तो नहीं होता कहीं, तो ये सोलह जूल तो नहीं बन रहा कहीं तुम्हारा आंसर। भाई तुम्हारा भी वही आंसर आ रहा है क्या जो मेरा आ रहा है? तुम्हारा भी वही आंसर आ रहा है क्या जो मेरा आ रहा है? सोलह जूल। देख लो यार, कहीं कन्वर्जन कन्वर्जन में तो कहीं समस्या तो नहीं कर दी, क्योंकि सारे ये कुछ ऐसे ही कहानी दिखा रहा था, सोलह सौ, एक सौ साठ, सोलह, वन पॉइंट सिक्स। तो <clears throat> मीटर में चल रही थी कहानी, सब कुछ मीटर में रखा है, एसआई में चल रही थी सारी बातें, एसआई में ही रखी है। टू का power four, two to the four, two to the four और फोर फोर द सिक्सटीन। बहुत शानदार। So this is all about this question number चार। उम्मीद करता हूं बात आपको समझ आ रही होगी। छाप लो जल्दी से बेटा इसको, फिर आगे बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की ओर। किया नोट? बढ़े टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। लो भाई क्वेश्चन नंबर फाइव। हाँ जी बच्चे, तो क्वेश्चन नंबर फाइव हमसे कहता है कि एक फारस लग रहा है विच इज ऑफ माइनस का k y i cap plus x j cap, where k is a positive constant and it acts on a particle which is moving in the xy plane. Starting from the origin, the particle is taken along the positive x-axis to the point A comma 0 and then parallel to the y-axis to the point 0 comma A. ठीक है, मतलब वो अल्टीमेटली आप समझ जाओ ना भावनाएं उसकी, A comma A तक जा रहे हैं। The total work done by the force on the particle, the total work done by the force on the particle. कहां से चलना शुरू करें, कहां से चलना शुरू करें साहब? ओरिजिन से। तो इनिशियल पॉइंट आपके पास क्या हो जाएगा? इनिशियल पॉइंट हो जाएगा सर जीरो कॉमा जीरो। फाइनली कहां पे आए सर आप? सर पहले तो ए कॉमा जीरो पे गए थे, लेकिन उसके बाद हम आए ए कॉमा ए पे, तो फाइनल पॉइंट आपका ए कॉमा ए होगा। तो भैया जब भी आप work done कैलकुलेट करते हो ना, तो उसको इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन से रास्ते से जा रहे हो, उसको तो फर्क पड़ता है इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे, है ना। जो भी work done होता है उसको इस बात से फर्क थोड़ी पड़ेगा कि आप कौन से रास्ते से जा रहे हो। तो बोलता है अरे यार तुम किसी भी रास्ते से आओ, मेरे को क्या है। मैं तो बस इतना कहता हूं कि इनिशियल और फाइनल पोजीशन सेम होनी चाहिए, और सॉरी इनिशियल और फाइनल पोजीशन क्या होनी चाहिए, मुझे इससे फर्क पड़ता है। तो basically we have the initial coordinates, we have the final coordinates. Force कितना है? माइनस का के वाई आई कैप। फोर्स की बात करें, माइनस का के वाई आई कैप प्लस का एक्स जे कैप। सर ये क्यों करते हैं ऐसे बार बार, क्यों करते हैं ऐसे बार बार?
चलो ठीक है, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं बेटा, करने दो उनको ऐसी। ठीक है साहब, हो गया। अब फोर्स भी ऐसा दे दिया उन्होंने, अब इसका क्या ही करूं मैं सर, हम्म, इसका मैं क्या ही करूं इस बार। एक्स वाई प्लेन में जा रहे हैं और अगर एक्स वाई प्लेन में मूव कर रहे हैं तो पहले, अ, एक्स एक्सिस पे गए फिर वाई एक्सिस पे गए, है ना। अच्छा तो यार कहानी कुछ इस प्रकार से बना देते हूं, ध्यान से देखना। मैं यहां हूं इनिशियली, पहले मैं गया इस पॉइंट पे having the coordinates a comma zero. बेटा क्या मैं सबसे पहले एक्स एक्सिस पे गया और एक्स एक्सिस पे जाते समय वाई जीरो हो जाता है, है ना, हाँ सर बिल्कुल। फिर उसके बाद मैं यहां से ऊपर उठा और ऊपर उठते हुए एक ऐसे पॉइंट पे आया जिसके कोऑर्डिनेट्स थे ए कॉमा, ठीक है, मतलब यहां से हम यहां गए बट रास्ता पहले इधर से गए फिर इधर से गए, ठीक है। चलिए तो इसको कैसे सॉल्व किया जाए, देखो ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के दो तरीके होते हैं ना। पहला तरीका क्या है वो बताता हूं कि भाई फोर्स की जब हम बात करें, क्योंकि देखो तुम भी जानते हो मैं भी जानता हूं, work done जो होगा integral of F dot D R होगा, यहां पे basically F dot D R होगा, ठीक है। एक बात बोलो बेटा, <clears throat> जब आप यहां से लेके यहां तक जा रहे थे तो क्या वाई का कोई योगदान रहा उसमें कुछ? वाई का कोई योगदान था उसमें कुछ? जब आप जीरो कॉमा जीरो से लेके ए कॉमा जीरो तक जा रहे थे तो वाई तो जीरो हो गया उस केस में, वाई जीरो हो गया तो कहानी बचती है सिर्फ के एक्स जे कैप वाली, बोलो ना, के एक्स जे कैप वाली, और यहां पे जे कैप है तो भाई डी, डी एक्स, क्योंकि देखो वही कहानी आ जाएगी, आर को लिखा जाएगा X I cap plus Y J cap, तो डी आर को लिखा जाएगा D X I cap plus D Y J cap. So D R को लिखा जाता है D X I cap plus D Y J cap, तो, uh, can be written as integral of minus का के, चलो मैं बाहर लिख देता हूं, माइनस का के बाहर आ गया बेटा, integral of Y I cap plus X J cap dot D X I cap plus D Y J cap, ठीक है। अ, इसको ऐसे कर सकते हैं बेटा कि च-, सबसे पहले तो हम जब एक्स एक्सिस पे जाएंगे, क्योंकि जीरो कॉमा जीरो से लेके ए कॉमा जीरो पे गए, एक्स एक्सिस पे गए, तो वहां पे तो वाई वाला पार्ट जीरो हो जाएगा, वाई वाला पार्ट जीरो हो जाएगा तो वाई को जीरो करके it comes out to be minus का के एक्स डी वाई, सही है। और एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी ए, एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी ए, वाई में कहां से कहां तक जा रहे हो जीरो से लेके ए, तो I think that will be your like K A square बन रही बात कुछ? फिर उसके बाद आप कहां जा रहे हो, उधर जा रहे हो, तो वहां के लिए भी सॉल्व करोगे तो उसमें बेटा x की जगह आप ऑलरेडी a put कर देंगे तो फिर आंसर आ जाएगा। नहीं समझ रहे हो बात को? अच्छा देखो मैं क्या कह रहा हूं कि सबसे पहले जब आप यहां से लेके यहां तक गए तो उसमें y zero हो गया। Y zero होते ही हमने बोला कहानी बदल जाएगी भाई, अब अब कहानी बदल जाएगी, x का इंटीग्रेशन करते तो x स्क्वायर बाई टू कर देंगे कि x स्क्वायर बाई टू हो जाएगा वो, है ना। फिर यहां पे जब आएंगे तो x की जगह पे तो a फिक्स्ड हो गया, अब y में चेंज कर रहे हो जो भी है, तो x की जगह a फिक्स करके y में ही चेंज करोगे जो भी करोगे तो उसके हिसाब से भी आंसर आएगा। बाकी मेरे हिसाब से वो आई थिंक थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। मैं जो कहना चाहता हूं वो ये कहना चाहता हूं कि अल्टीमेटली अगर हम इसको सॉल्व करें तो x इक्वल्स टू y वाले कोऑर्डिनेट पे आ रहे हैं हम लोग, तो क्या मैं ऐसा कहूं क्या इसको कि w is equals to minus का k integral of y dx plus x dy, समझना मत, ठीक है। वो जो मैं आपको एक और अप्रोच बता रहा था वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होगी क्योंकि आपको लिमिट्स वगैरह पुट करनी पड़ेगी उसमें। ये जो मैं काम बता रहा हूं भी ये बिना लिमिट्स के हो जाएगा, y और dx साथ में आ गए, हाँ सर, प्लस x dy साथ में आ गए, हाँ सर। अच्छा कहां से कहां तक, जीरो कॉमा जीरो से लेके सीधा a कॉमा a तक, जीरो कॉमा जीरो से लेके सीधा कहां रहे, a कॉमा a तक, ठीक है। मतलब x की वैल्यू भी a पुट करेंगे, y की वैल्यू भी a पुट करेंगे। बेटा एक बात बताइए, क्या ये कुछ फॉर्मूला बन सकते हैं क्या? बोलो ना, y dx plus x dy। जरा मैं अगले पेज पे करता हूं इसको। तो work done का जो फॉर्मूला बनता है इट इज योर माइनस का k integral of y dx plus x dy, और लिमिट्स लग रही है जीरो कॉमा जीरो से लेके a कॉमा जीरो तक, सॉरी a कॉमा a तक। D by differentiation of x y, बेटा एक्स वाई का डिफरेंशिएशन करें तो ये यूवी रूल को फॉलो, यूवी रूल पता है ना आपको, x को बाहर रख दीजिए तो y का इंटीग्रेशन हो जाएगा, फिर y को बाहर रख दीजिए तो x का इंटीग्रेशन होगा, यानी कि x dy plus y dx को मैं dxy लिख सकता हूं। तो यहां से work done का जो फॉर्मूला बनता है it is given by minus का k integral of d of x y। बेटा ऐसी बात लिखना कोई गुनाह तो नहीं है, बोलो ना, ऐसी बात लिखने में कोई गलती तो नहीं कर रहा हूं मैं। ये कैसे आपको पता चला? ये थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, क्वेश्चंस करोगे तो ऑटोमेटिकली चीजें क्लियर होगी बेटा। तो x dy और y dx को लिखने का तरीका dxy भी होता है, क्योंकि यहां पे डिफरेंशिएशन करोगे x इंटू वाई का, डिफरेंशिएशन करोगे अगर x इंटू वाई का तो बनेगा x को बाहर रखा y का डिफरेंशिएशन किया, y को बाहर रखा x का डिफरेंशिएशन किया। तो 0 कॉमा 0 से लेके a कॉमा a तक हमने इसको सॉल्व किया। बेटा ये डिफरेंशियल ये इंटीग्रल आपस में एक दूसरे को मार देंगे and you are left with only minus का k x y और लिमिट्स जो है 0 कॉमा 0 से लेके ए कॉमा ए तक लगेगी। भाई वही कहानी हो जाएगी, एक बार upper limit minus lower limit और दूसरे में भी upper limit minus lower limit करके जब आप इसको सॉल्व करते हो, your answer comes out be minus का ए इंटू ए माइनस का के ए स्क्वायर। अरे माइनस में जीरो आ जाएगा ना, अपर लिमिट पुट की एक्स की जगह ए, वाई की जगह a, minus lower limit put की एक्स की जगह जीरो, वाई की जगह जीरो, तो a into a minus zero into zero solve करने पे ए स्क्वायर ही बन जाएगा ये। तो you are left with only a square, तो आंसर बनेगा माइनस का के ए स्क्वायर। अब माइनस का के ए स्क्वायर किसको बोले इसमें से, माइनस का के ए स्क्वायर किसको बोले सर, दो दो प्लस के, तो एक में माइनस लगा लो, किसी में भी माइनस लगा लेना, मैंने इस वाले में लगाया और कह दिया कि B is the right answer. तो एक बार तुम क्रॉस चेक कर लेना इसको, है ना, डीपीपी के आंसर की से क्रॉस चेक कर लेना, आंसर में एक में माइनस लगा होगा तो उसके हिसाब से that will be the right answer. अब हो सकता है वो माइनस डी वाले ऑप्शन में लग रहा हो तो तुम चेक कर लेना उसको एक बार, ठीक है। So this is all about this question number 5। उम्मीद करता हूं बात आपको समझ आ रही होगी। क्लियर है सभी को? पक्का? बढ़े आगे टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। ये सारी बातें लिख ली, आओ जी अगला सवाल है बेटा, देखना, particle of mass 0.5 kg travels in a straight line with the velocity of v equals to a x का power 3/2, where a is 5 ओ मीटर का power माइनस वन बाई टू। अच्छा, मतलब उसकी वैल्यू एक्चुअली वन बाई टू है, तो x का power थ्री बाई टू है ना, तो उसके हिसाब से आएगी इसकी। कोई बात नहीं सर, और पर सेकंड है। The work done by the net force during the displacement x equals to 0 से लेके 2 मीटर तक। भाई नेट फोर्स की वजह से work done कितना होगा, तो, uh, आई थिंक ये वाला क्वेश्चन हम तभी सॉल्व कर पाएंगे जब मुझे ये पता चलेगा कि is it a case of a variable force और a constant force. So V is equals to A x का power थ्री बाई टू, मैं इसकी यूनिट देख लूंगा, metre per second equals to A metre cube metre per second का power थ्री बाई मीटर, हम्म, एम का power माइनस वन बाई टू और सेकंड। अरे क्या बात है, मजा है, क्या यूनिट बनाई इन्होंने, हाँ? चलो कंफर्म कर लिया, ठीक है, छोड़ो उसको, मैं बस यूनिट कंफर्म कर रहा था उसकी सही है कि नहीं। हाँ जी, तो v equals to A x की power थ्री बाई टू है बेटा, और v equals to A x की power थ्री बाई टू, तो पहले तो ये देखो कि साहब ये Variable Force का केस होगा या फिर कांस्टेंट फोर्स का केस।
कैसे पता करें सर ए क्या एक्सेलरेशन है? नहीं नहीं नहीं, A is not acceleration. A acceleration नहीं होता भैया। हाँ तुम सोच रहे हो क्या ए एक्सेलरेशन, नहीं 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 नहीं, ए इज नॉट। ए कोई कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू उन्होंने दे रखी है। क्या एक्सेलरेशन का यूनिट ये होता है? है? एम का power minus one by two, S का पावर माइनस वन, क्या ये एक्सेलरेशन का यूनिट है? नहीं sir. So A is not acceleration. अगर तुम्हारे मन में ये गंदा विचार आ भी रहा है कि ए एक्सेलरेशन होगा तो भाई उसको निकाल देना, ए इज नॉट एक्सेलरेशन। यहां पे एक्सेलरेशन को एक नया नाम देना पड़ेगा। तो कैपिटल ए से मैं डिनोट करूंगा इस बार एक्सेलरेशन को। क्या करें भाई, उन्होंने सवाल में ऑलरेडी ए दे दिया तो मैं क्या करूं, मेरी क्या गलती इसमें? उन्होंने सवाल में ऑलरेडी ए दे दिया तो इसमें मेरी क्या गलती? तो मैं इस बार एक्सेलरेशन को कैपिटल ए से डिनोट करूंगा। और तुम तो जानते हो कि एक्सेलरेशन जो होता है वो v dv by dx होता है, होता तो है सर। ये वेलोसिटी x पे डिपेंड कर रही है तो dv by dx निकालना आता ही होगा तुम लोगों को। So it can be written as, यहां से अगर मैं dv by dx निकालूं, this can be written as a by x की power three by two, so three by two x का power three by two minus का one, so three a by two x का power one by two. So dv by dx किया तो three a upon two, three a upon two, three a upon two x का power वन बाई टू। तो चलिए भाई लिखते हैं v की जगह पे a x की power थ्री बाई टू और dv by dx की जगह three a upon two x की power वन बाई टू। तो एक्सेलरेशन जो मिलेगा can be written as three a square by two, three a square by two dot x की power by three by two plus one by two square होता है। Three by two plus one by two, four by two, four by two बोले तो टू। तो यहां पे ये मिला एक्सेलरेशन, ये क्या मिल गया? एक्सेलरेशन मिल गया। बेटा मास कितना है? पॉइंट फाइव केजी का है सर। मास कितना है? पॉइंट फाइव केजी का है। तो यहां से मैं फोर्स भी निकाल लूं तो force can be written as m into A. यहां से अगर हम कोशिश करें फोर्स फाइंड आउट करने की, so like force can be written as, मैं यहां कर देता हूं, जगह बचाओ यार, जगह अनिवार्य है। तो force can be written as point five multiply by three a square by two x square. ठीक है, ठीक है। तो क्या ये Variable Force है? हाँ साहब, ये Variable Force है। क्या ये x पे डिपेंड करता है? जी हाँ साहब, ये x पे भी डिपेंड करता है। तो क्या मैं work done निकाल सकता हूं? जी हाँ साहब, आप work done भी निकाल सकते हो by just using the formula W is equals to integral of F dot dx। भाई लिमिट लगाएंगे जीरो से लेके दो तक, उन्होंने बोला है भाई x equals to zero से लेके x equals to 2 तक बता दो कहानी। तो 0 से लेके 2 तक की कहानी बता दी। The work done is given by, by force की जगह point five three A O multiply by three A square by two x का स्क्वायर dx। और लिमिट की बात करें तो लिमिट की बात करते समय हमें पता चला कि limits will be from 0 to 2। Limit 0 से 2। बेटा जो कांस्टेंट है उनको बाहर निकाल दो, जैसे 0.5, 3, ए का स्क्वायर, 2, कांस्टेंट। भाई जो कांस्टेंट होते हैं ना वो हमेशा बाहर ही निकल जाते हैं, इसलिए कहते हैं इतना भी कांस्टेंट मत बनो, समय के साथ बदलाव जरूरी है। पर सर ये बदलाव तो पोजीशन के साथ हो रहा है यहाँ पे, ठीक है बदलाव जरूरी है, भले वो पोजीशन के साथ हो या समय के साथ हो, है ना, बट बदलाव जरूरी है, क्योंकि जो कांस्टेंट होता है उसको बाहर निकाल दिया जाता है फिर बाद में। अच्छा जी ठीक है, 0.53 ए स्क्वायर, बेटा ए का वैल्यू क्वेश्चन में 5 दे रखा है तो चाहें तो आप वहां पे पुट कर सकते हैं, और पॉइंट हटाएंगे अपॉन में 0 आएगा, five four twenty and five five twenty five, twenty five three seventy five, seventy five by twenty बनेगी कहानी। क्या बात है sir, you are so talented. आओ जरा सॉल्व कर लेते हैं इसको भी आगे। तो work done is given by 0.5 multiply by 3 into 5 का स्क्वायर अपॉन में 2 इंटीग्रेशन ऑफ x का स्क्वायर dx, और लिमिट्स will be from 0 से लेके 2 तक। हाँ जी बेटा बोलो जरा, क्या तुम्हें भी वही दिखा जो मुझे दिखा? 3 से 3 छमछम हो जाएगा and the work done is given by point हटाया अपॉन में 0 आया, 25 फाइव जा 125 बाय 20 और यहां पे अपर लिमिट लगाई 2 का क्यूब माइनस 0 का cube. So work done is given by 125 by 20 multiply by 2 का क्यूब यानी कि 8, 2 4 जा 8, तो बेटा ये हो जाएगा कितना, 125 4 जा 5 4 जा 20, 4 2 जा 8 9 10, ओह 600, उल्टा कर दिया क्या मैंने, 20 क्यों लिख रहा हूं वहां पे, 500 बनेगा ना सर ये तो। हाँ, देखो बेटा क्या होता है, यहाँ पे 125 बाई 20 था तो ये काट दिया, टू टेन जा ट्वेंटी हो जाते हैं यहाँ पे और टू फोर जा एट होते हैं। फिर उसके बाद हमने इसको फर्दर काटा तो 125 मल्टीप्लाई बाय 4 किया, फाइव फोर जा ट्वेंटी होते हैं, फोर टू एट नाइन टेन होता है, फोर वन जा फोर एक फाइव होता है, तो आएगा पांच सौ बटा पांच सौ बटा दस can be written as 500 joule. क्या ये बात सभी को समझ आती है? 50 जूल क्या ऑप्शन में है कहीं? 50 जूल दिख तो रहा है पहला ऑप्शन, तो बोल दें, क्या कह दें हम कि 50 joule is the correct answer? जी हाँ देवी और सज्जनों, 50 जूल बिल्कुल सही जवाब होगा। तो इसको छापना शुरू करेंगे राइट फ्रॉम here. हमने पहले तो क्या किया, बोला कि small a is not acceleration because small a कुछ और है। फिर तो एक्सेलरेशन क्या होगा, तो हमने बोला एक काम करो भाई साहब, एक्सेलरेशन को कैपिटल ए बोल लो। अब कैपिटल ए डिनोट करता है एक्सेलरेशन को, तो हमने फोर्स निकाला, फोर्स देखा तो एक्स पे डिपेंड कर रहा है, Variable Force का work done, work done, work done by variable force. तो Variable Force की वजह से जो work done होता है it is given by this. और लिमिट्स जो हैं क्वेश्चन में बोल दिया कि डिस्प्लेसमेंट x इक्वल्स टू 0 से लेकर x इक्वल्स टू 2 तक की लिमिट लगानी है, तो लिमिट लगा दी एंड सॉल्व किया, आंसर आया। छापो जल्दी से इसको, छापो, नोट किया, फिर इधर आओ, this is the final answer. पूरी कैलकुलेशन का इस्तेमाल करते हुए सबको काट पीट के हम आगे बढ़े और 50 जूल आंसर लेके आए। क्लियर है ये बातें? बढ़े अगले सवाल पे, सभी लोग सहमत हो? और जरा तो सवाल यह है बेटा कि एक चेन जिसका मास m है एंड it lies, ओ लेंथ है, ओके, तो एक चेन जिसका मास m है और लेंथ L है, रेस्ट कर रहा है रफ टेबल पे with the part overhanging, कुछ पार्ट उसका जो है वो लटका हुआ है। The chain start sliding down by itself if overhanging part is L by three. What will be the work performed by the frictional force acting on the chain by the moment it starts, uh, it slides completely off the table? बेटा ये तुम भी जानते हो कि ये जो चेन है अगर इसका hanging part L by three हो जाए, इसका hanging part L by three हो जाए तो ये चेन नीचे की तरफ आना शुरू हो जाएगी बिकॉज इसका कुछ मास होगा m and the force will be mg। ये जो पार्ट होगा it is your L minus का L by three यानी कि टू एल बाई थ्री। ये टेबल पे है बेटा, इसका मास मान लीजिए, अ, स्मॉल एम डैश हो जाएगा, तो इस पे एम डैश जी लगेगा नीचे की तरफ, नॉर्मल लगेगा ऊपर की तरफ, और यहां पे लगेगा फ्रिक्शन ऐसा।
पढ़ाया था क्या मैंने ये भी तुम्हें क्लास में? चेन वाली समस्या कराई थी ना, M G L upon two N square. हाँ याद आ गया, work done तो यही होता था ना कुछ। चलो देखते हैं। तो बेटा जब हैंगिंग पार्ट इसका एल बाई थ्री था तो चेन फिसल रही है नीचे, जब हैंगिंग पार्ट इसका एल बाई थ्री हुआ तो चेन फिसलना शुरू हो गई। ये देखो, the chain start sliding down by itself if the overhanging part is L by three, यानी कि ओवरहैंगिंग पार्ट जो है अगर वो एल बाई थ्री हो जाए तो चेन स्टार्ट स्लाइडिंग, और उस केस में फ्रिक्शन हमारे पास तुम्हें पता ही है, limiting friction mu S into N करते थे। तो हमसे बोल रहा है what is the work perform by the frictional force acting on the chain by the moment it slides completely off the table. बेटा जब ये पूरी की पूरी चेन टेबल से गिर जाएगी तब तक फ्रिक्शन ने कितना work किया ये आपको बताना है। जब तक ये पूरी चेन टेबल से नीचे गिर जाए तब तक बताते रहिए, क्योंकि देखो जब तक ये चेन टेबल पे रहेगी तब तक फ्रिक्शन जिंदा रहेगा। ये फ्रिक्शन कब मरेगा? जब ये पूरी चेन टेबल से नीचे गिर जाएगी। तो जब तक ये चेन टेबल पे है फ्रिक्शन रहेगा, और जब तक ये चेन टेबल पे है तब तक फ्रिक्शन कितना work कर रहा है ये आपको बता रहे हैं। अच्छा ये कुछ अलग है सर। हम्म, तो पहली बात तो इनके मासेस निकाल लें, क्योंकि सर हमने मान लिया कि चेन का टोटल मास m हो जाएगा। ओहो समस्या हो गई, क्वेश्चन में तो m दे दिया उन्होंने, तो हम कुछ और मास मान लेंगे। फिर हम इसको मान लेंगे कैपिटल M और इसको मान लेंगे कैपिटल M डैश। इसका मास कैपिटल M ले लिया तो capital M G acting in the downward direction, बची हुई चेन का मास मैंने एम डैश ले लिया तो M dash G will act in this direction. Total length कितना था बेटा? एल। एल में से एल बाई थ्री हैंगिंग है तो बचा हुआ to L by three table पे रखा हुआ है। हैंगिंग पार्ट का मास अगर मैंने कैपिटल एम मान लिया तो जो मास टेबल पे रखा है चेन का उसका मैंने एम डैश माना है। यह एजम्पशंस है हमारे, खुद से अज्यूम किए हुए हैं। तो बेटा let M mass of hanging part और M dash mass of remaining part. एक तो है मास ऑफ हैंगिंग पार्ट और एक है मास ऑफ रिमेनिंग पार्ट। अच्छा तो सर एल लेंथ की चेन थी जिसका मास था एम, तो यूनिट लेंथ की चेन का मास होगा एम बाय एल, और यहां से हैंगिंग पार्ट है एल बाई थ्री, तो एल बाई थ्री का मास होगा M by L into L by three, M by three. ये हमारा कैपिटल एम आ गया।
ये हमारा कैपिटल एम आ गया। Similarly, similarly two L by three वाली जो चेन है उसका मास होगा m by L into two L by three, तो एल से एल मर जाएगा, can be written as two M by three, बेटा ये हमारा एम डैश हो जाएगा। यूनिटरी मेथड का इस्तेमाल करते हुए हमने एम को निकाला m by three, M dash को निकाला टू एम बाई थ्री। बेटा फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है यहां पे, तो फ्रिक्शनल फोर्स जो लग रहा है वो म्यू इंटू नॉर्मल होना चाहिए था। फ्रिक्शनल फोर्स जो लग रहा है वो म्यू इंटू नॉर्मल हो रहा है सर, है ना। तो नॉर्मल वगैरह तो चलो हम निकाल लेंगे। तो work done by the frictional force calculate करना है मुझे, work done by the frictional force मुझे कैलकुलेट करना है। कैसे करें, कैसे करें, कैसे करें, क्या करें, क्या करें, क्या करें। कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी नहीं दे रखा इन्होंने तो मुझे। तो चेन जस्ट स्टार्ट हो रही है, तो चेन जब जस्ट स्टार्ट होती है तो क्या उस टाइम पे एमजी बराबर होगा क्या एफ के? सर अगर एमजी बराबर हो तो मेरे हिसाब से तो यहां पे क्या होगा, लिमिटिंग फ्रिक्शन की कहानी लगा दो या उससे पहले स्टैटिक फ्रिक्शन। तो एल बाई थ्री पे जस्ट स्टार्ट हुआ है, एल बाई थ्री पे जस्ट स्टार्ट हुआ है, और एल बाई थ्री पे जस्ट अगर स्टार्ट हो रहा है तो क्या करे, क्या करे, क्या करे, फ्रिक्शनल फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि जब तक चेन कंप्लीटली स्लाइड नहीं करती तो कंप्लीट स्लाइड करने के लिए चेन को कितना चलना पड़ेगा, टू एल बाई थ्री डिस्टेंस। अरे यार सोचो जरा, कंप्लीटली स्लाइड करने के लिए पूरा लेंथ कवर करना पड़ेगा, पूरे लेंथ कवर करने के लिए डिस्प्लेसमेंट को टू एल बाई थ्री लिख सकता हूं, फ्रिक्शनल फोर्स निकाल सकते हैं हम लोग। कितना होना चाहिए तुम्हारे हिसाब से फ्रिक्शनल फोर्स? एल बाई थ्री पे बात करें तो एल बाई थ्री पे एम जी जो है वो फ्रिक्शन के बराबर हो सकता है, वैसे उससे बड़ा होना चाहिए थोड़ा ना। सोचो जरा, दिमाग लगाओ भाई, क्या आंसर बन सकता है इसका, सोचो जरा, क्या करें क्या ना करें, ये कैसी मुश्किल है। अरे सिंपल है, देखो ये एल बाई थ्री पे जस्ट स्टार्ट हो रही है, तो <clears throat> एल बाई थ्री पे अगर वो जस्ट स्टार्ट हो रही है तो मैं बोलता हूं कि जब ये लेंथ एल बाई थ्री था बेटा, ठीक है, when hanging part is L by 3, it just starts sliding. तो वहां तक की कंडीशन में एक बारी के लिए बोल सकता हूं कि फ्रिक्शन हमारे mg के बराबर हो सकता है, बोल सकता हूं क्या ये बात? तो फ्रिक्शन को लिखेंगे mu into normal should be equals to mg, mu into m dash g should be equals to mg, तो जी से तो जी चमचम हो जाएगा। एम डैश निकाला था two by three into M, और ये निकाला था कितना, एम बाई थ्री। क्या ये निकाले थे मास आपने? बोलो, क्या यही मास निकाले थे क्या, एम बाई थ्री और टू एम बाई थ्री? बहुत बढ़िया। तो साहब एम बाई थ्री से एम बाई थ्री मर जाएगा और म्यू का वैल्यू आएगा वन बाई टू। तो कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन की बात करूं तो मैं वो निकाल सकता हूं बेटा, बिल्कुल निकाल सकता हूं, ठीक है। तो यहां पे mg अब जो है वो फ्रिक्शन के बराबर है और ऑलमोस्ट उससे बड़ा ही है। तो जस्ट स्लाइडिंग वाली बात कर रहा हूं, यानी पीक वैल्यूज पे बात कर लेते हैं इसकी, ठीक है। तो जस्ट स्लाइड स्लाइडिंग वाली बात करता हूं, तो पीक वैल्यूज पे मैंने बात कर ली। तो mg, क्योंकि देखो अगर ये ऐसा हो गया तो इससे पहले mg छोटा ही था तभी स्लाइड नहीं कर पा रहा था। इससे वाले केस, इससे पहले जब ये चेन स्लाइड नहीं कर रही थी, that means नीचे लगने वाला फोर्स फ्रिक्शन से छोटा था। अभी ये स्लाइड करने वाली है, करने वाली है मतलब अब ये mg friction के बराबर हो चुका है और अब धीरे धीरे mg friction से बड़ा होता जाएगा। mg friction से बड़ा होगा तो वो डेफिनेटली चेन को स्लाइड करवाएगा बेटा। दूसरी बात कि यार दिक्कत क्या आ रही है कि सर ये पूरी चेन है, अगर इसकी जगह एक पार्टिकल होता तो पार्टिकल के लिए तो डिफाइन कर देता मैं कि साहब उसका डिस्प्लेसमेंट टू एल बाई थ्री होगा, बट चेन में तो ऐसे हर जगह पे पार्टिकल है, इसका डिस्प्लेसमेंट टू एल बाई थ्री, इसका डिस्प्लेसमेंट कुछ और होगा, इसका डिस्प्लेसमेंट कुछ और होगा, इस पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट कुछ और होगा। तो यार ये तो समस्या हो गई ना, ये तो समस्या हो गई, कैसे करूं मैं इसको सॉल्व? हम्म, बात तो तुम सही बोल रहे हो, है ना। तो सर ये तो समस्या हो गई कि कैसे करें, क्योंकि हर एक पार्टिकल के लिए, हर एक पार्टिकल के लिए डिस्प्लेसमेंट अलग-अलग होगा और चेन तो भाई पूरी लेंथ है ना, तो किसको कंसीडर करोगे? अभी तुमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ना है, सेंटर ऑफ मास कहते हैं उसको। अगर तुमने वो सेंटर ऑफ मास पढ़ लिया तो बहुत अच्छी बात है, तुम सेंटर ऑफ मास का कॉन्सेप्ट लगा लो, नहीं पढ़ा तो फिर समस्या है, फिर तो स्मॉल एलिमेंट लेके सॉल्व करना पड़ेगा। हमने बोला कि साहब एक काम करते हैं कि एक छोटे से डिस्प्लेसमेंट की बात कर लेते हैं, है ना, जस्ट छोटे से डिस्प्लेसमेंट की बात कर लेते हैं। तो एक छोटा सा एलिमेंट हम कहीं पे भी ले लें और छोटे से एलिमेंट का छोटा सा डिस्प्लेसमेंट करा देंगे। तो <clears throat> यहां से एक्स डिस्टेंस पे मैंने एक एलिमेंट ले लिया, है ना, और बोला कि साहब इस एलिमेंट की बात करते हैं। यहां से एक्स डिस्टेंस पे एक छोटा सा एलिमेंट ले लिया और इस एलिमेंट की अब बातें हम लोग कर लेंगे यहाँ पे। तो इस छोटे से एलिमेंट को एक्स डिस्प्लेसमेंट कराने के लिए एक छोटा सा work done करना पड़ेगा, ठीक है। तो पहली बात तो ये जो एलिमेंट आपने लिया है बेटा, इसका लेंथ होगा dx, जो एलिमेंट आपने लिया है उसका लेंथ होगा dx, इसका मास होगा बेटा dm, बिल्कुल सही बोल रहे हो सर। तो dm का जरा मैं लेंथ निकालूं तो dx length का जो मास होगा बेटा, it is given by m by L dx and it is your dm।
सही बात है। तो डीएम निकाल लिया बेटा मैंने यहां से। अब इस छोटे से पार्ट के लिए मैं इंटीग्रेशन कर देता हूं सारी बातें, क्योंकि देखो फ्रिक्शन तो इस पे भी लग रहा होगा, है ना। तो अब पूरी चेन को हटा के मैं यहां पे सिर्फ छोटे से एलिमेंट को कंसीडर करता हूं और इसको एक्स डिस्प्लेसमेंट करना है जिससे कि वो नीचे गिर जाए। नीचे गिरने के लिए उसको एक्स डिस्प्लेसमेंट करना है। तो बेटा इस छोटे से पार्ट पे कितना work done किया होगा फ्रिक्शन है वो कैलकुलेट करते हैं। तो calculating the work done, calculating work done by friction on small element. लेकिन उसके लिए फ्रिक्शनल का फोर्स कितना लग रहा होगा, तो <clears throat> frictional force on the small element, frictional force on small element, so it is your df, frictional force छोटा है, फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा एलिमेंट के ऊपर, गिवन बाय बेटा कितना होगा ये, mu into sir normal, normal कितना हो जाएगा इसका, बोलो डीएम इंटू जी, क्या बात सही है? नॉर्मल कितना होगा बेटा, छोटा सा उसका मास, यानी कि डीएम इंटू जी। डीएम का वैल्यू निकाला था तुमने, तो फ्रिक्शन की जो वैल्यू आएगी आपके पास, it comes out mu into M by L dx into G, M by L dx into G. अच्छा, म्यू का वैल्यू वन बाई टू था, चलो चल रहे। तो dW is given by integral of, यहां पे इसका एफ करना पड़ेगा बेटा, म्यू डीएफ तो नहीं लिखता, चलो एफ ही रहने दे, mu into M by L G into D x, और डिस्प्लेसमेंट कितना होगा एक्स। लिमिट लगा देना जीरो से लेके कहां तक बेटा, टू एल बाई थ्री तक। लिमिट्स लगेगी जीरो से लेके टू एल बाई थ्री तक, ठीक है। चलिए ओके सर, समझ गए बात को। तो यहां तक तो कहानी क्लियर है। हमने क्या किया, बोला कि भाई पूरे चेन में तो समस्या है, पूरे चेन में समस्या है यार, यहां पे क्वेश्चन में और ऑप्शन में मिसप्रिंट हो गया थोड़ा सा, इसको करेक्शन के लिए क्या बेटा, यहां पे, यहां पे जो कैपिटल एम है सबकी जगह स्मॉल एम लिख लेना ताकि कंफ्यूजन ना हो फिर कि क्वेश्चन में स्मॉल एम था और अब हम कैपिटल एम किसी और चीज को मानते हैं, तो आपके आंसर्स भी यहां पे स्मॉल एम के टर्म्स में होंगे। कोई बात नहीं, ठीक है, परेशान नहीं होते ऐसे छोटी मोटी बातों पे, बहुत नेग्लिजिबल चीजें हैं ये सारी, ठीक है। और जैसे तुम जिस लेवल पे जा रहे हो वहां पे इन सब चीजों का कोई महत्व नहीं इतना, ठीक है। चलिए तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं फर्दर। तो बेटा यहां पे देखो जो कांस्टेंट पार्ट है उसको बाहर निकाल दीजिए, बाकी का इंटीग्रेशन कर दीजिए जो कांस्टेंट पार्ट है, क्योंकि देखो बेटा कितना लेंथ चाहिए सर, जीरो से लेके टू एल बाई थ्री तक तो जाना पड़ेगा, क्योंकि ये लिमिट अगर यहां पे है तो एक्स का वैल्यू जीरो और यहां आएगी, ये एलिमेंट अगर यहां है तो एक्स का वैल्यू जीरो, यहां है तो टू एल बाई थ्री है, तो जीरो से लेके टू एल बाई थ्री तक इसको हम लेके चलते हैं। सही है बेटा, बोलो, ठीक है। तो this can be written as two four L square by nine, two M G L by nine, M G L, M G L, M G L. Hmm, work done by the frictional force, तो फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से work done आएगा mu M G L D x dot x. Constant part को बाहर निकाल दीजिए, एक मिनट को, इसको ऊपर उठाने के लिए कितना work done करना पड़ेगा, उसको ऊपर उठाने के लिए जो work done करना है that will be, रुक जाओ एक मिनट रुको। हम्म, ठीक है बेटा, सॉल्व किया इसको। So D W is equals to mu M upon L dot G integral of x d x, limit लगाना जीरो से लेके टू एल बाई थ्री तक, ठीक है। सो डी डब्ल्यू नहीं लिख के अब इसको डब्ल्यू लिखते हैं सिर्फ। So W is equals to mu M G by L x square by two, limit लगेगी जीरो से लेके टू एल बाई थ्री तक। So W is equals to mu M G by L, बेटा अपर लिमिट, और ये टू बाहर आ जाएगा, टू बाहर आ जाएगा, अपर लिमिट लगाई तो टू एल बाई थ्री का square four L square by nine minus zero, ठीक है बेटा। टू एल से ये two L times cancel out हो जाएगा, तो you are left with work done equals to two mu M G L by nine. अब बेटा म्यू का वैल्यू कितना निकाला था, वन बाई टू निकाला था, तो म्यू का वैल्यू भी पुट कर दीजिए। तो work done comes out be two into mu की जगह one by two multiply by M G L by nine, two से टू मर जाएगा, तो यहाँ पे जो work done by the frictional force आ रहा है it comes out be M G L by nine. जो फ्रिक्शनल फोर्स आ रहा है comes out be M G L by nine. जो फ्रिक्शनल फोर्स आएगा वो कितना आएगा, M G L by nine आएगा, जो कि मुझे डी ऑप्शन में दिख रहा है, and this is the right answer बेटा। समझ रहे हो बात को, क्या हुआ भाई? बाकी सब तो ठीक था, पहली चीज तो हमने कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन निकाली, जब एल बाई थ्री था तो जस्ट ही फिसलने वाला था, तो मैंने बोला भाई जो फोर्स इसको नीचे खींच रहा है वहाँ वो जो है अभी फ्रिक्शन के बराबर होगा, तभी ये जस्ट स्लाइड करना शुरू किया है, क्योंकि जैसे जैसे अब ये नीचे वाला फोर्स इंक्रीज होता जाएगा चेन नीचे आके गिरती जाएगी। तो एल बाई थ्री पे वो स्टार्ट कर रहा था स्लाइड करना, तो यानी कि उस केस में पर्टिकुलर एल बाई थ्री पे मैं बोल सकता हूँ कि एम जी जो है वो एफ के बराबर हो सकता है। तो वही मैंने किया यहाँ पे, उससे म्यू का वैल्यू आया वन बाई टू। अब मैं work done by the frictional force निकालना चाहता हूं, लेकिन पॉइंट ये है कि भाई अलग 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 जगहों पे मास अलग अलग, दूसरी चीज हर एक का जो डिस्टेंस है फ्रॉम दिस एज, हर एक का जो डिस्टेंस है from this edge is different, हर एक का जो डिस्टेंस होगा from the edge is different, तो हर एक का डिस्प्लेसमेंट अलग अलग हो जाएगा बेटा। हर एक का डिस्प्लेसमेंट अगर अलग अलग हो जाएगा तो भाई हम किसके लिए कैलकुलेट करें? चेन के लिए। पर चेन में तो हर एक पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट अलग है, तो हमने बोला एक काम करो, let us consider a small element having the length of dx, और वो यहां से इस एज से x डिस्टेंस पे ले लिया। तो एज से x डिस्टेंस पे एक छोटा सा एलिमेंट लिया जिसका मास dm होगा। तो बेटा L लेंथ का मास अगर m है तो यूनिट का मास होगा m बाई एल, तो dx लेंथ का मास होगा m बाई एल dx, जिसको कि dm बोला गया। तो इस छोटे से, इस छोटे से एलिमेंट पे क्या फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा होगा, आओ देखो, ये रहा छोटा सा element having the mass of dm, इस पे लगेगा dmg in the downward direction, normal in the upward direction, frictional force यहां लगेगा, और फ्रिक्शनल फोर्स होता है बेटा म्यू इंटू नॉर्मल, तो यहां पे can be written as mu into dm g, ये है बेटा फ्रिक्शनल फोर्स। तो mu into dmg, this is the frictional force, ठीक है। तो यही फ्रिक्शनल फोर्स मैंने यहां पे बोला म्यू इंटू डीएमजी, तो ये म्यू इंटू डीएम की जगह m by L dx into g। बेटा अब आपने work done कैलकुलेट करने की कोशिश की क्योंकि आपको पता है एफ इस पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है। तो work done निकाला तो mu m g by L d x dot x, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट तो एक्स होगा बेटा, यहाँ पे जीरो से लेके टू एल बाई थ्री तक का डिस्प्लेसमेंट हम करवाएंगे। तो भाई इसको सॉल्व करना है, सॉल्व करने के बाद आपने इसको लिखा, इधर लिमिट्स लगाई, your answer comes out भी। बेटा देखो ये वाला बन रहा है x square by two, upper limit two L by three का स्क्वायर, यानी कि four L square by nine, two बाहर आ जाएगा, टू से ये टू टाइम्स मर जाएगा, एल से एल टाइम्स मर जाएगा ये, तो कहानी बनती है two mu m g L by nine. अब म्यू की वैल्यू भी आपने निकाल ली है वन बाई टू, तो म्यू की जगह वन बाई टू पुट करके सॉल्व किया, तो फ्रिक्शन की वजह से जो work done आ रहा है it comes out be m g L by nine. बेटा ये work done कब तक होता रहेगा? जब तक पूरी चेन टेबल से ना गिर जाए। कितना पार्ट टेबल पे रह गया था sir? Two L by three इतना पार्ट टेबल पे था, तो जब तक इतना पार्ट टेबल से गिरेगा तब तक फ्रिक्शन ने कितना work done किया? M G L by nine. जब तक ये जो टेबल पे रखा हुआ पार्ट है वो नीचे गिरता है तब तक फ्रिक्शन कितना work कर चुका होगा? M G L by nine. सवाल कुछ अलग था इस बार, इस बार सवाल वो नहीं था, सवाल कुछ अलग था, तो इसीलिए अप्रोच भी अलग है बेटा। पहले होता था कि हैंगिंग पार्ट है, इस हैंगिंग पार्ट को ऊपर उठा के रखने में कितना work करना पड़ेगा, याद है पहले के सवाल क्या होते थे बेटा कि ये हैंगिंग पार्ट है, हैंगिंग पार्ट को उठा के ऊपर रखने में कितना work करना पड़ेगा, तो वहां पे एलिमेंट आप हैंगिंग पार्ट पे लेते थे, आज एलिमेंट आपने टेबल पे रखे हुए पार्ट में लिया है, तो ये डिपेंड करता है कि वो किस चीज के लिए आपसे डिस्कस करवाना चाहता है, किस चीज के लिए सॉल्व कराना चाहता है, हैंगिंग पार्ट के लिए या फिर टेबल पे जो चीज रखी हुई है उसके लिए। वहाँ पे अगर work done का फॉर्मूला अगर आपको याद हो तो mgl by two N square आता था, फिर टू आ जाता था साथ में। यहाँ पे ऐसी कहानी नहीं है, यहाँ पे mgl by N square आ रहा है जो कि work done by the friction होगा ऑन दिस पार्ट, ठीक है। तो चाहो तो ये भी याद रख सकते हो कि it should be your mgl by N square, है ना। तो इस केस में जो work done बाय फ्रिक्शन होगा, ऐसे बोल दूँ क्या, it is mgl by N का square, where N is the part जो कि हैंगिंग है। जैसे कि यहाँ पे वन बाय थ्री पार्ट हैंगिंग है तो एन का वैल्यू कितना हो जाएगा, थ्री, एन का वैल्यू थ्री पुट कीजिए, सीधा आंसर mgl by nine आएगा। तो फ्रिक्शन की वजह से जो work done आ रहा है mgl by N square, अगर एन का पार्ट फोर होता बेटा, वन बाय फोर्थ अगर पार्ट हैंगिंग होता तो एन की जगह फोर पुट करते, आंसर आता mgl by N square, है ना। तो समझ रहे होंगे तुम लोग बात को, समझ रहे हो बात को बेटा, समझ रहे हो क्या बात को, पक्का सच में, बढ़े क्या आगे? चलो छाप लो सारी बातें, छाप लो छाप लो छाप लो, डन, ओके हो गया। बढ़े अगले सवाल पे, ओके। अगला सवाल बोलता है the power versus time graph for a given force is given below, the work done by the force. अब देखो भाई, तुम सोच रहे होंगे कि सर power पुवर तो आपने पढ़ाया नहीं अभी, क्वेश्चन कहां से दे रहे हो, बट ये बड़ा सिंपल सा फंडा है। तुमने power के बारे में बचपन में पढ़ा होगा, डब्ल्यू बाई टी होता है, पढ़ा है, power is the rate of doing work, तो डब्ल्यू बाई टी होता है। अगर मैं इसको डिफरेंशियल फॉर्म में लिखूं तो बेटा power को लिखा जाता है बेसिकली, ये एवरेज वैल्यू होती है इसकी, ये फॉर्मूला होता है एवरेज power का। अगर मैं यहीं पे इंस्टेंटेनियस power का फॉर्मूला बताऊं तो it comes out be dw by dt। तो बेटा यहां से dw can be written as P dt, तो W चाहिए तो it will be your integration of P dt, यानी कि power वर्सेस टाइम का अगर आपको ग्राफ दे रखा है तो उसका एरिया अंडर द कर्व आपको work done देता है। तो क्या मुझे P वर्सेस T का कर्व दे रखा है? बिल्कुल सर। क्या मेरे पास P वर्सेस T का ग्राफ है? हाँ साहब बिल्कुल ग्राफ है आपके पास। इस P वर्सेस T के ग्राफ का एरिया निकालने से क्या मुझे work done मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। तो यहां तक, यहां तक बेटा, यहां से लेके यहां तक बोलो क्या यही एरिया होगा ग्राफ का? बिल्कुल सर। बेटा क्या ये एरिया पॉजिटिव है या नेगेटिव है? पॉजिटिव है सर। तो पॉजिटिव एरिया क्या डिनोट करता है बेटा कि work done पॉजिटिव है? हाँ सर, work done पॉजिटिव है तो मैं क्या बोलूं, क्या ये work done पहले इंक्रीज हुआ, डिक्रीज हुआ, या डिक्रीज हुआ, या इंक्रीज हुआ? तो सर पॉजिटिव work done है, और ऐसा तो कभी हो नहीं रहा कि पहले वो work done इंक्रीज हुआ हो फिर वो डिक्रीज हुआ हो, ऐसी कहानी नहीं चल रही यहाँ पे।
समझ लो बेटा, एरिया फिक्स्ड है यहाँ पे, इसका एरिया चेंज नहीं हो रहा है, एरिया फिक्स्ड है इसका। तो बेटा ये जो work done होगा इट इज ऑलवेज इंक्रीजिंग बेटा, है ना। तो ऐसा तो है नहीं कि नेगेटिव work हो रहा है कि सर पहले तो ज्यादा work हो रहा था बाद में डिक्रीज हो गया, फिर ऐसा कुछ नहीं है। It is always increasing, positive है, कोई समस्या नहीं है, नेगेटिव work हुआ नहीं। नेगेटिव होता तो समझ आता कि सर ठीक है पॉजिटिव से नेगेटिव जाने के लिए बीच में जीरो भी होता है, फिर नेगेटिव आता है तो पता चलता है कि work डिक्रीज हो रहा है सर, बट ऐसा कुछ नहीं है, इट इज ऑलवेज पॉजिटिव, है ना। तो <clears throat> बड़ी सिंपल सी अप्रोच है कि अगर आपके पास power वर्सेस टाइम का ग्राफ दे दिया जाए और आपको work done बोल दे कैलकुलेट करने के लिए, तो आप work done को सीधा क्या करोगे, area under the PT curve से बता दो, क्योंकि ये फॉर्मूला तुमने बचपन में पढ़ा है, है ना। मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि नहीं पढ़ा होगा, नाइन्थ क्लास में तुमने डेफिनेटली पढ़ा होगा ये फॉर्मूला भी, power equals to work upon time का। तो भाई ये एवरेज power होती है। अभी एवरेज power अगर ये है तो डेफिनेटली सी बात है इंस्टेंटेनियस कुछ इसी प्रकार का दिखेगा। अब इतने बड़े तो हो चुके हो कि एवरेज और इंस्टेंटेनियस में अंतर बता सकते हो, क्योंकि तुम्हें जमाने भर का ज्ञान दे दिया था जब मैंने तुम्हें एवरेज स्पीड और इंस्टेंटेनियस स्पीड के बारे में बताया था। साथ ही साथ एवरेज वेलोसिटी और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी याद नहीं है हमें, हम भूल गए सर, हम भूल जाते हैं पुरानी बातें, है ना। आपकी पुरानी बातें जो आप पढ़ाते हो वो भूल जाते हैं, बस उसकी पुरानी बातें हमें याद रहती है। वो मत, उनकी बातें याद मत रखो, चीजें जो मैं बोल रहा हूं उनको याद रखो। मेरी पुरानी बातों को याद रखा करो, वो काम आएगी, उसकी पुरानी बातें काम नहीं आएगी तुम्हारे लिए। क्या हो तुम लोग भी यार, बताया था ना तुम्हें मैंने इंस्टेंटेनियस और एवरेज वाला, तो वही तो है, अरे वही तो है। Area under the PT curve gives you work. Work देखा तो क्या मिला, पॉजिटिव, पॉजिटिव मिला तो हमने बोला भाई ऑलवेज इंक्रीजेस। खत्म कहानी क्वेश्चन नंबर 8 की, छाप लो जल्दी से, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलिए भाई साहब, तो छाप लिया होगा, समझ आ गई होगी बातें, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी डीपीपी का होता है समापन, और उम्मीद करता हूं कि जो क्वेश्चंस आज आपको मैंने कराए हैं वो आपको बढ़िया तरीके से समझ आ गए होंगे, दिमाग की बत्ती जल गई होगी, और ऐसे सवाल या इसी प्रकार के और सवाल आपको भविष्य में दिख जाएं तो आप उनसे जी नहीं कतराएंगे, बल्कि उनको सॉल्व करेंगे, ठीक है। बाकी आपको लगता है वीडियो दोबारा देखना पड़ेगा तो उसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains.com पे जाइए, वहां पे जाके IIT jee में जाना, एक फोटो दिख जाएगी मेरी, उस पर क्लिक कर देना, वहां पे जाके आपका रेस्पेक्टिव चैप्टर जैसे कि work power energy है उसमें जाना, डीपीपी नंबर 2 का वीडियो सॉल्यूशन आपको वहां पे मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको वेबसाइट पे अवेलेबल होती है, सारे लेक्चर्स, सारे डीपीपीज, हर एक चीज प्रॉपर सीक्वेंस में अरेंज करके हमने रख दिया है ताकि आपको कभी समस्या ना आए। अब मैं आपको बोलता हूं वेबसाइट पे आ जाओ तो इसका यह मतलब नहीं कि वहां पे आओगे तो सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा, कूपन कोड लगाना पड़ेगा। मैं इसलिए बोलता हूं ताकि आपका समय बचे, आपको कोई वीडियो ढूंढनी ना पड़े। बाकी हमारे वेबसाइट पे ऐसे कोई चीजें नहीं है बेटा, हर एक चीज फ्री में अवेलेबल है।
तो it's not all about this IIT JEE, but apart from the IIT JEE और भी बहुत सारे कोर्सेज ऐसे हैं जो फ्री में अवेलेबल हैं हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे। देखो आप विजिट करके तो देखो, मजा आ जाएगा। एंड हाँ, अपने दोस्तों को भी जरूर लेके आना, उनको भी बता देना कि भाई अगर तुम भी किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो so Magnet Brains is the perfect solution, आके ज्वाइन कर लो, ठीक है। और चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, वो जो लाल बटन है दबाओ, अभी के अभी दबा दो, उसके बगल में जो घंटा है उसको बजा दो, सो that कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो सके, ठीक है। तो आज के लिए बस इतनी ही बातें, मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।